नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका examtola यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं सामान्य विज्ञान के एक सौ महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो आपको एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। दोस्तों इसमें सारे प्रश्न किसी न किसी एग्जाम्स के पूछे गए प्रश्न। तो फ्रेंड्स अगर आपको साइंस में कठिनाइयां होती है क्वेश्चंस को पढ़ने में तो आप बिना स्किप के वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और दोस्तों यहां से अपनी रिवाइज को अच्छी तरह से कर लीजिएगा और आने वाले एग्जाम्स में अच्छा से अच्छा मार्क्स और अपनी हाथों में सरकारी नौकरी जरूर पाइएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में सारे प्रश्न वन लाइनर है जो आपके एग्जाम्स के पूछे गए प्रश्न हैं, ठीक ना। तो फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका यहाँ से कि परिशोधक का जो प्रयोग होता है ना, ये किसके परिवर्तन के लिए किया जाता है दोस्तों? तो ऊष्मा ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन के लिए परिशोधक का काम आता है, प्रयोग आता है। ट्रांजिस्टर का मुख्यतः क्या होता है? तो बिजली से चलने वाला दोस्तों यह एक साधन है जो ट्रांजिस्टर कहलाता है। मैं यहाँ से कलर चेंज कर देता हूं ताकि आपको साफ साफ यहाँ से फ्रेंड्स दिखाई दे। मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट का पुनः संग्रह जो होता है साथियों, ये क्या होता है? तो ग्लाइकोजन में होता है। किसमें होता है? ग्लाइकोजन में होता है। निरपेक्ष शून्य ताप पर क्या होता है? तो आणविक गति दोस्तों रुक जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक फोटो विद्युत सेल जो परिवर्तित करता है किसमें करता है? तो प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करता है, परिवर्तित करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस यंत्र के द्वारा रिकॉर्ड किए हुए श्रुतन लेखन को पुनः फ्रेंड्स प्रस्तुत किया जाता है? तो वह होता है डिक्टाफोन, ठीक है। आप याद रखेंगे दोस्तों, डिक्टाफोन याद रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन लगाएंगे फ्रेंड्स, सारे क्वेश्चंस आपके आगामी एग्जाम्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आप अगर यहां से लगा लेते हैं साइंस के सारे क्वेश्चंस तो आपके आधा से अधिक फ्रेंड्स सॉल्यूशंस आ जाएगा। पेनिसिलिन जो की जो फ्रेंड्स खोज किया है ये किसने किया है? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने दोस्तों पेनिसिलिन की खोज किया है। नंबर नेक्स्ट देखेंगे, अबिंदुकता यानी कि दोस्तों एस टी एस्टिग्मेटिज्म सॉरी मानव शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है दोस्तों? तो ये आंख को और दृष्टि को प्रभावित करता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व का सबसे बड़ा जहरीला सांप कौन सा है? तो सबसे बड़ा दोस्तों जो जहरीला सांप है वह है रसल्स वाइपर, आप याद रखेंगे विश्व का सबसे बड़ा जहरीला सांप। एच आई वी दोस्तों किससे संबंधित? तो फ्रेंड्स एच आई वी एक वायरस है जो एड्स का वायरस दोस्तों होता है। किसका होता है? एड्स का वायरस होता है। एक एवोगाड्रो संख्या का मान कितना होता है? तो six point zero two three ten to power twenty three दोस्तों होता है, आप याद रखेंगे। आधुनिक आवर्त सारणी जो आधारित है ये परमाणु संख्या में फ्रेंड्स आधारित है। अगर आप बहुत दिनों से तैयारी कर रहे हैं तो उम्मीद है आप सभी प्रश्न पहले से ऑलरेडी जानते हैं दोस्तों, बस आपको रिवाइज कर लेनी है ताकि आपको आगामी एग्जाम्स में एक भी क्वेश्चन गलतियां ना हो। हाइपरमेट्रोपिया का जो अर्थ होता है ये दूरदृष्टि दोष होता है दोस्तों। क्या होता है? दूरदृष्टि दोष होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट लगाएंगे, एनटीपी पर किसी गैस के एक मोल का जो आयतन होता है दोस्तों ये कितना होता है? तो बाईस पॉइंट चार लीटर होता है एनटीपी पर किसी गैस का एक मोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एल्केन का सूत्र दोस्तों होता है C N H two N plus two होता है, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कौन सी गैस बाहर निकलती है साथियों? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में सॉरी ऑक्सीजन जो गैस होता है ना, ये बाहर आपका निकलता है। शीत रक्त जानवर कौन है दोस्तों? तो शीत रक्त जानवर है छिपकली, आप याद रखेंगे। और भी सारे बेहतरीन दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, क्लास को शेयर करें एंड फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसी वीडियो आपको लगातार मिलता रहे। वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ोतरी का जो कारण है, जो रीजन है, ये क्या है? तो पृथ्वी के तापमान में वृद्धि होने के कारण वातावरण में दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि हो सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, थर्मामीटर में भरने वाले जो फ्रेंड्स प्रयुक्त होते हैं जी, यानी कि थर्मामीटर में जो फ्रेंड्स भरा जाता है वो क्या भरा जाता है? तो यह कांच की दीवारों से दोस्तों नहीं टकराता है, तो इसमें पारा भरा जाता है। क्यों भरा जाता है पारा? तो यह कांच की दीवारों से नहीं टकराता है, इसलिए इसमें पारा भरा जाता है और यह दिखने में दोस्तों चमकीला होता है, इसलिए वह आसानी से पढ़ा जा सकता है। यह ताप का क्या होता है दोस्तों, सुचालक भी होता है। तो आप याद रखेंगे पारे के ये सभी गुण हो गए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, किसी वस्तु को चंद्रमा पर ले जाने पर उसका जो भार होगा वह क्या होगा दोस्तों, वह घटने लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी प्रकाश में लघुत्तम जो फ्रेंड्स तरंग दैर्ध्य होगा सबसे कम होगा वह होगा बैगनी का और सबसे ज्यादा होगा लाल का, आप ये भी याद रखेंगे। बर्फ की घनत्व के तुलना में पानी का जो घनत्व होता है दोस्तों ये क्या होता है, ये उच्च होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स लगाना चाहेंगे, सारे क्वेश्चंस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आज आपके लिए। ताप मापने की जो एसआई यूनिट है दोस्तों यह है आपका केल्विन, आप याद रखेंगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि कौन संग्रहकर्ता बैटरी के रूप में कार्य करता है? तो सीसा अम्लीय बैटरी जो दोस्तों यह, ठीक ना, सीसा अम्लीय बैटरी आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि शब्द रेडियो सॉरी शब्द रेडियो एक्टिविटी जो होता है दोस्तों ये क्या होता है, एक वरा केंद्रक विस्फोट के साथ टूटता है तथा इससे छोटी छोटी न्यूट्रॉन की तरह कणिकाएं निकलती है। ठीक है, आप याद रखेंगे। नंबर नेक्स्ट देखेंगे, ध्वनि की जो छिन्नता होता है दोस्तों ये किस पर निर्भर करता है? तो उसकी आवृत्ति पर निर्भर करता है ध्वनि की छिन्नता। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि कौन से एकमात्र भारतीय वैज्ञानिक है जो भौतिकी में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था साथियों? तो वह है डॉक्टर सी वी रमन एकमात्र हैं जो भौतिकी में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, शरीर की गति के द्वारा विद्युत उत्पन्न करने की भौतिक क्रिया को जो प्रदर्शित करने वाले वैज्ञानिक थे दोस्तों ये थे आपके लेंज, आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि नाइट्रोजन यौगिकरण के लिए कौन सी फसल सहायक होता है दोस्तों? तो यहाँ से विंस आप याद रखेंगे, दलहन वाले ज्यादातर पौधे होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, मायोपिया से क्या समझते हैं साथियों? तो मायोपिया से निकट दृष्टि दोष कहा जाता है मायोपिया को। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि भारत के लिए अत्यंत उपयुक्त अपारंपरिक जो ऊर्जा का स्रोत है ये सौर ऊर्जा होता है दोस्तों, आप यह भी याद रखेंगे। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करेंगे, क्लास को शेयर करेंगे और फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि एल्केन का जो सूत्र होता है दोस्तों ये क्या होता है? तो एल्केन का दोस्तों सूत्र होता है C N H two N होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कौन सी गैस बाहर निकलता है दोस्तों? तो यहाँ से ऑक्सीजन बाहर निकलता है।
अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है कि शीत रक्त जानवर जो है दोस्तों ये कौन है? तो ये छिपकली, आप यह भी याद रखेंगे। वायुमंडल की निम्नतम परत कौन सी होती है? तो वायुमंडल की निम्नतम परत दोस्तों क्षोभमंडल होता है। हाइग्रोमीटर किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो आपेक्षिक आर्द्रता फ्रेंड्स आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि आंखों को स्वस्थ रखने के लिए कौन से विटामिन सहायक होता है दोस्तों? तो आंखों को अच्छी तरह से रखने के लिए, स्वस्थ रखने के लिए विटामिन ए की जरूरत होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन लगाएंगे, जूल दोस्तों किसका इकाई है? तो जूल जो है दोस्तों यह ऊर्जा की इकाई होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन लगा फ्रेंड्स, सारे क्वेश्चंस आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आगामी एग्जाम्स के लिए बिना स्किप किए वीडियो को आप लास्ट तक जरूर लगा लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन सारे आपके बेहतरीन है फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। टीबिया नामक अस्थि फ्रेंड्स कहाँ पाई जाती है? तो ये टांग में पाई जाती है, टीबिया नामक हड्डियां, अस्थियां। साधारण कार्बन स्टील में मुख्यतः दोस्तों होते हैं ये क्या होते हैं? तो लोहा होते हैं और क्रोमियम होते हैं, आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि एक अनुमान के मुताबिक विश्व में पाए जाने वाले कुल लोहा का जो फ्रेंड्स प्रतिशत होता है, जो परसेंटेज होता है, ये भारत में कितना पाया जाता है? तो 20% पाया जाता है फ्रेंड्स, आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि भूपट्टी पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले जो तत्व के क्रम है दोस्तों वह है ऑक्सीजन, फिर सिलिकॉन और तथा एल्यूमिनियम फ्रेंड्स लास्ट में है। नंबर नेक्स्ट, यदि लाल फूल को हरा शीशा में देखे तो यह कैसा दिखेगा दोस्तों? तो यह काला दिखाई देगा, आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, सारे क्वेश्चंस आपके आगामी एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। विटामिन सी के कमी से क्या होता है दोस्तों? तो विटामिन सी के कमी से स्कर्वी रोग होता है। नंबर नेक्स्ट है कि धोने वाले सोडा का रासायनिक नाम क्या होता है? तो सोडियम कार्बोनेट दोस्तों धोने वाले सोडा का रासायनिक नाम होता है। पौधे की आयु का जो मापन किया जाता है दोस्तों, जो नापा जाता है, उनकी तना के वलयों को गिनकर या अनुप्रस्थ काट की गिनती करके पौधे की आयु पता चलता है। ठीक है, नंबर नेक्स्ट देखेंगे, जीवाश्म की आयु को निर्धारित करने के लिए क्या करते हैं? तो सी फोर्टीन पद्धतियां दोस्तों अपनाते हैं और पौधे की आयु के लिए दोस्तों उसके वलय को गिनकर हम पता करते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे तो इन दोनों क्वेश्चंस में ज्यादातर आप डाउट्स आते हैं, ज्यादातर आपको कंफ्यूजन होते हैं, तो ऐसे कंफ्यूजन से बचना है। वह कौन सी रासायनिक तत्व है जो प्रोटीन को चिन्हित करता है दोस्तों? तो सल्फर जो है प्रोटीन को चिन्हित कर लेता है, आप याद रखेंगे। सारे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है दोस्तों। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, क्लास को शेयर कर लीजिएगा अपने दोस्त अपने सभी साथीगण के पास, और नए हैं फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। हीरे रात में क्यों चमकते हैं दोस्तों? तो हीरे चमकते हैं क्योंकि उसमें चतुष्फलकीय आणविक संरचना होता है, इसलिए यह रात में चमकते हैं। नंबर नेक्स्ट है कि तालाबों और कृत्रिम जलाशयों में मत्स्य प्रजनन प्रक्रिया जो कहलाती है यह पीसी कल्चर कहलाता है साथियों। तो आप वन लाइनर को बिना स्किप किए फ्रेंड्स अगर आप अभी तक लगा रहे हैं, इसका मतलब है दोस्तों कि आप सिलेक्शंस लेना चाह रहे हैं। शाकनाशी ऐसे आणविक द्रव्य हैं जो किसका नियंत्रण करते हैं दोस्तों? तो अतृपन, और जिसे खरपतवार के नाम से आप जानते होंगे। प्रकाश संश्लेषण में जो पर्णहरित की भूमिका होता है ये क्या होता है? तो दोस्तों ये आपका होता है प्रकाश का अवशोषण, आप याद रखेंगे। मानव गुर्दा में होने वाली जो अश्मरी होता है ज्यादातर दोस्तों ये सोडियम क्लोराइड से होता है, ठीक है, सोडियम क्लोराइड आप याद रखेंगे। कायिक स्पर्श से फैलने वाले जो रोग होते हैं ये क्या होते हैं? तो कौन सॉरी कॉन्टेजियस होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन लगाएंगे, बस कुछ ही प्रश्न आप लगा लेंगे, ध्यान देंगे। अगली क्वेश्चन है कि नेत्र रोग जो चिकित्सक है दोस्तों ये क्या होते हैं? तो फ्रेंड्स ये होते हैं ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इलेक्ट्रोस्कोप ऐसी युक्ति है जो क्या करता है? तो आवेश के परिणाम को निश्चित करने के लिए दोस्तों इसका प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखेंगे, साइकिल चलाने वाले मोड़ लेते समय क्यों झुकता है साथियों? तो यह जो झुकता है ना वह झुकता है इसलिए ताकि उसका जो गुरुत्व केंद्र होता है उसका आधार दोस्तों अंदर की ओर बना रहे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, वातावरण में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाली जो दोस्तों गैस होती है, गैस कौन सी होती है दोस्तों? तो सबसे ज्यादा नाइट्रोजन होता है जिसका अठहत्तर पॉइंट थ्री परसेंटेज फ्रेंड्स पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट लगाएंगे, पृथ्वी की भूपट्टी पर सबसे अधिक मात्रा में कौन से तत्व दोस्तों पाया जाता है? तो वह दोस्तों है आपका ऑक्सीजन, याद रखेंगे। नेत्र गोलक किस सेट के द्वारा चालित होता है? तो फोर मानसीय के द्वारा दोस्तों नेत्र गोलक चालू होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट सॉरी चालित होता है। न्यूट्रॉन वे कण है जिनमें क्या होता है? कोई आवेश नहीं होता फ्रेंड्स न्यूट्रॉन में। और अब तक कितने तत्व ज्ञात किए गए फ्रेंड्स? तो अब तक 119 तत्व ज्ञात किए गए हैं। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो क्लास को लाइक करें, शेयर करें।